हर हर महादेव। आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जो लाल वाला बटन है उसे दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें ताकि हमारी ऐसी वीडियो आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि हरिद्वार से नीलकंठ हम कैसे जाएं। दोस्तों, कांवड़ का मेला तैयार हो चुका है, आने वाला है, तो हम जल उठाने से पहले हरिद्वार से नीलकंठ कैसे जाएं। दोस्तों, नीलकंठ जाना बहुत आसान है और जो भाई बहन और भोले भक्त अगर नीलकंठ जाना चाहते हैं और कोई हरिद्वार से कावड़ उठाना चाहते हैं और जो चाहते हैं कि हम सबसे पहले नीलकंठ बाबा के दर्शन करें फिर कावड़ उठाएं, तो आप नीलकंठ बहुत आराम से जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको एक एक चीज़ बताऊं कि आप कैसे जा सकते हैं ताकि आप थके भी नहीं और आराम से दर्शन करके फिर अपनी कावड़ उठा के जा सकते हैं। और जो कावड़ लेके नहीं आ रहे उनके लिए भी ये सबसे महत्वपूर्ण है, जो घूमना चाहते हैं तो जैसे मैं बता रहा हूँ वो आराम से ऐसे जाकर दर्शन करके आ सकते हैं। पहला पॉइंट, आप हरिद्वार पहुँच गए। हरिद्वार पहुँचने के बाद आपको हरिद्वार से बस, टैक्सी, टेम्पू हर सुविधा मिल जाएगी आपको सीधे ऋषिकेश जाने के लिए। आपको सबसे पहले जाना ऋषिकेश। आपको 30 या 40 रुपये लगेगा टेम्पू वाला या बस वाला, आपको सीधे ऋषिकेश छोड़ देगा। आपको ऋषिकेश जाना है। ऋषिकेश जाने के बाद में आपको वहाँ छोड़ने के बाद में आपको वहाँ से पैदल यात्रा करनी है। आपको लक्ष्मण झूला, लक्ष्मण झूला नहीं, राम झूला होते हुए आपको नीलकंठ जाना है। अब करना क्या है, आपको या तो हरिद्वार की हर की पैड़ी से जल लेना है एक कट्टी में, या फिर आप ऋषिकेश से जल ले सकते हैं। और जल ले जाना बहुत ज़रूरी है। कोई ज़्यादा सामान आप अपने बैग वैग जो जब वैसे हैं भारी सामान कोई ले जाएं, कोई सामान ना ले जाएं भारी, केवल हल्का फुल्का सामान ले जाएं क्योंकि यहाँ चढ़ाई बहुत ऊंची है। तो अगर आप बाबा के दर्शन करने जा रहे हैं तो आप पैदल यात्रा जरूर करें। पैदल यात्रा सबसे ज़्यादा सुख मानी जाती है और बाबा को भी प्रसन्न होते हैं पैदल यात्रा से, इसलिए आप पैदल यात्रा जरूर करें। जिन भाइयों का वजन ज़्यादा है या फिर वो चल फिर नहीं पाते तो इनके लिए आप जैसे आप ऋषिकेश पहुंच जाओगे तो ऋषिकेश जैसे आप जहाँ पर आपको टेम्पू वाला छोड़ेगा वहीं आपको ऋषिकेश से नीलकंठ के लिए टेम्पू मिल जाएंगे, जिनका किराया 50 या 60 रुपये होता है। वो आपको मुश्किल से मुश्किल से आध घंटा के आध घंटे में आपको Neelkanth Mahadev मंदिर पहुंचा देंगे। और अगर आप यात्रा पैदल करना चाहते हैं तो आप राम झूला होते हुए पैदल यात्रा कर सकते हैं। पैदल यात्रा आपकी मुश्किल से मुश्किल से दो या तीन घंटे में आपकी यात्रा पूरी हो जाएगी। अगर आप उप जाओगे तो जब तो बहुत आसान होगा, चढ़ाई मिलेगी, लेकिन तीन चार किलोमीटर के बाद में नीचे को आप नीचे भाग भाग के बहुत आराम से बाबा का जयकारा नाम करते करते आप आराम से नीलकंठ पहुंच जाओगे। ध्यान बस ये रखना है, कोई भी बालक छोटा हो या बड़े बूढ़े हो तो इनको आराम आराम से ले जाना, क्योंकि उस ऊपर ऑक्सीजन की कमी भी रहती है। और अगर आप फरवरी माह में जा रहे हैं तो फरवरी माह में भी आप थोड़ा गर्म कपड़े ले जाएं, क्योंकि ऊपर थोड़ा ऊंचा है, ठंड भी पड़ती है, और कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत खाने को ले जाएं और बाबा के दर्शन करें। जैसे ही आप नीलकंठ वहाँ पहुँचोगे तो जो आपने जल लिया है उस जल की ढक्कन खोल लें और लाइन में लग जाएं, क्योंकि लाइन बहुत लंबी होती है तो आपको शिवलिंग, जो बाबा की शिवलिंग होती है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी अगर हाँ ज़्यादा भीड़ हुई। अगर कम भीड़ हुई तो आपको बाबा के दर्शन मिल जाएंगे। जैसे ही आप अंदर जाओगे, आप अपने जो ढंग का ढक्कन होता है उसका जल का, उसे खोल के तैयार रखना, और जैसे ही आप अंदर पहुंचोगे तुरंत बाबा की शिवलिंग पे जल चढ़ा देना और बाबा घर हर महादेव। तो आप जो भी आपकी मनोकामना जो भी है बाबा से मान मांगना और जल चढ़ा के बाहर आ जाना, और वहाँ से अपना जो भी प्रसाद है वो लेना। लेने के बाद में आप पैदल यात्रा से जैसे पैदल आए ऐसे ही आप नीचे ऋषिकेश जाएं। और अगर आपको टाइम है आपके पास, आप घूमना चाहते हैं तो ऋषिकेश में कम से कम सात आठ जगह ऐसी हैं जहां आप घूम सकते हो आराम से। वही मंदिर हैं सबरे, राम झूला और लक्ष्मण झूला के आसपास में आप नम, आप घूमें और घूमने के बाद सीधा आप अपना हरिद्वार आ जाएं। और हरिद्वार आने के बाद में अपनी कावड़ कावड़ की तैयारी करें और फिर अगले दिन अपनी कावड़ उठाएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को जरूर दबा दें। हर हर महादेव।